जीवन की सारी समस्या का हल जन्म कुंडली में छिपा है। जन्म कुंडली का अध्ययन कराएँ, सारी समस्याओं से छुटकारा पाएँ।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। हम आज बात करेंगे मकर राशि वालों का व्यक्तित्व कैसा होता है, इनका भाग्योदय कब होता है, इनका वैवाहिक जीवन, प्रेम जीवन कैसा रहेगा, इनके लिए भाग्यशाली रत्न कौन होगा, इनका भाग्यशाली दिन कौन सा होता है। मकर राशि के संपूर्ण जीवन की जानकारी आज की वीडियो में हम आपको देंगे, तो बने रहे हमारे साथ और देखते रहें। दोस्तों, मकर राशि का स्वामी शनि होता है, जो कि धैर्य तथा अनुशासन का प्रतीक माना जाता है। अतः मकर राशि को समझ पाना आसान नहीं होता। अनुभव तथा व्यवहार में ऐसा व्यक्ति सर्वथा भिन्न पाए जाते हैं। मकर राशि के व्यक्ति गंभीर विचारों में खोए रहने वाले तथा स्वयं को भावनात्मक आवरण में छुपाए रखने वाले होते हैं। इसी कारण कुछ लोग इन्हें उदासीन प्रकृति का भी मानते हैं। यह समय का मूल्यांकन करना और उससे लाभ उठाना जानते हैं। साथ ही वह समय के साथ अपने आप को बदल भी सकते हैं। इस राशि वालों की भावनाएं बहुत गहरी होती हैं। ये जो भी काम करते हैं उसमें डूब कर काम करते हैं। इन्हें कष्ट सहन करना तथा मजबूती से जमे रहना आता है। मकर राशि वाले स्वाभिमानी होते हैं तथा दूसरों के सामने हाथ फैलाना यह सही नहीं मानते। ऋण और कर्ज से दूर रहने का यथासंभव प्रयत्न करते रहते हैं। अपमान को सहन नहीं करते तथा मिजाज से बहुत ही तेज होते हैं। इन्हें पान, तंबाकू, अफीम, गांजा, बीड़ी, सिगरेट, मदिरा आदि में से किसी एक का व्यसन निश्चित लगा रहता है। मकर राशि वालों की एक बात अच्छी लगती है कि यह हमेशा जमीन से जुड़े हुए होते हैं। ऐसे जातक विपरीत परिस्थितियों में भी कम ही किसी से मदद मांगते हैं। किसी भी चीज़ या इवेंट को कैसे भली-भांति आयोजन करना है यह बाखूबी जानते हैं। आत्मनिर्भरता पर यह अधिक जोर देते हैं तथा खुद पर भी विश्वास करते हैं। यह सफल होने तक किसी भी मामले में ज़्यादा आशावादी नहीं होते। यह लोग ईमानदार होते हैं, संस्कारी होते हैं और आर्थिक पक्ष पर अधिक दबाव इनके ऊपर बना रहता है। इनका बचपन या तो जिम्मेदारी में गुजरेगा या जल्दी ही जिम्मेदार हो जाएंगे। यह तर्क वितर्क में चतुर जरूर होते हैं, लेकिन निर्दयी होना और गुस्सैल स्वभाव इनके लिए सही नहीं है। अच्छे लोग और ईमानदार लोगों के साथ यह मोम की तरह पिघल जाएंगे, लेकिन सबके साथ नहीं। चेहरे आदि से यह लोग कंप्लीट व्यक्ति लगते हैं, लेकिन आत्मविश्वास से अंदर से इन्हें कुछ चीज़ें परेशान करती रहती हैं। यह प्रकृति प्रेमी भी होते हैं। यह पेड़ पौधों से अधिक लगाव रखते हैं। अजनबियों से यह सीधे दोस्ती नहीं करेंगे। अनुशासित होते हैं और जीवन को एक सिस्टमेटिक ढंग से जीना चाहते हैं। हर चीज़ के लिए समर्पित ढंग से कार्य करते हैं, लेकिन आगे क्या होगा यह ज़्यादा सोचते हैं। मकर राशि वाले संपूर्ण रूप से दान देने वाले होते हैं। इनमें अनुचित लाभ उठाए जाने तथा कठिनाइयों के सामने आने की चिंता नहीं होती। यह श्रेष्ठ आदर्श की पूर्ति के लिए नियमों को तोड़ भी सकते हैं। मकर राशि वाले ईमानदारी तथा नियमों का पालन करने वाले होते हैं। एक अध्यापक के रूप में मकर राशि का व्यक्ति प्रबंध कार्य में रुचि रखने वाला भी होता है। यह लोग अच्छे संग्रहकर्ता भी हो सकते हैं। यह अपने समय का एक क्षण भी व्यर्थ जाने नहीं देते। सांसारिक कार्य में भाग लिए बिना मकर राशि वालों का जीवन सुखी नहीं हो सकता। यह सदैव कुछ न कुछ करते रहते हैं। मार्ग में कितनी ही बाधाएं क्यों न आए, यह अपने लक्ष्य तक पहुंचने में सफल होते हैं।
यह जातक अत्यंत व्यवहारिक होते हैं। यह जातक काम से घबराते नहीं। मकर राशि वाले अपना प्रारंभ मंद गति से करते हैं, परंतु अंत में विजयी होते हैं। यह मानवीय गुणों से युक्त दुर्बलों की सहायता करने की भावना रखते हैं। मकर राशि के लोग अपने रहस्य को छिपाने की इच्छा रखते हैं, परंतु एक बार आवरण के खुल जाने पर यह स्वयं ही खुल जाते हैं। यह कुछ उतावले, कुछ सतर्क तथा कुछ साशंकित भी रहते हैं। अतः यह कुछ एका एकाकीपन का अनुभव भी किया करते हैं। इस राशि के लोग जीवन में अपना कोई महत्वपूर्ण स्थान बनाना चाहते हैं। विज्ञान के क्षेत्र में इस राशि के लोग महान कार्य करते हुए देखे गए हैं। इनका व्यवहार कभी एक सा नहीं होता। ये कभी उल्लास तथा कभी आंसुओं से भरे हुए दिखाई देते हैं। इस राशि के लोग अपनी प्रारंभिक जीवन में बहुत ही सफल होते हुए देखे गए हैं, लेकिन बाद में कठिनाइयों के शिकार बन जाते हैं। यह एक सफल इतिहासकार भी बन सकते हैं, क्योंकि यह इनका बहुत ही पसंदीदा विषय होता है। अगर आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो मकर राशि वालों की दृष्टि में विवाह सुरक्षा तथा एकता का प्रतीक है और वह जीवन में प्रसन्नता लाने वाला तथा सजीवता भरने वाला होता है। विवाह और प्रेम ही इनके लिए जीवन की तरह होता है। उनके साथी तथा उनके मित्रों का उनके जीवन में महत्वपूर्ण स्थान रहता है। इसके साथ ही पत्नी कार्यकुशल तथा चतुर मिलती है, इससे सांसारिक जीवन सुखी रहता है। घर गृहस्थी की सारी देखभाल इनकी पत्नी ही हमेशा करती हैं। यह लोग स्वयं निश्चिंत होकर रहते हैं। अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो मकर राशि वाले जातकों की प्रेम भावना प्रबल होती है। यह भूखे प्यासे रह सकते हैं, परंतु प्रेम के बिना नहीं जी सकते। यह प्रेम के क्षेत्र में प्रेमी से अधिक प्रेम को स्थान दे बैठते हैं। मकर राशि वालों को कुछ लोग उदासीन प्रकृति का मानते हैं, परंतु प्रेम तथा सेक्स उनके पर्याप्त गतिशील बनाने वाली कुंजियाँ हैं। मकर राशि वालों को यदि विश्वास मिल पाता तो यह प्रेम से विरक्त भी हो जाते हैं। यह प्रेम के अभाव में कामोहिक ये प्रेम के अभाव में कामुक सामूहिक चेतना के बिना उद्देश्यहीन तथा उत्तरदायित्व के बिना उनकी मूल्यवान विशेषताओं से रहित हो जाते हैं। इस राशि के पुरुष स्त्रियों से नम्रता, कोमलता, सुंदर एवं उनकी विशेषताओं से परिचित होने की आशा रखते हैं। यह लोग प्रेम को जीवन का अत्यंत महत्वपूर्ण अंग मानते हैं। इनकी प्रेम तथा धन दोनों में समान रुचि होती है। प्रेम के मामले में यह लोग विवेक से काम लेते हैं तथा धन के महत्व की दृष्टि से ओझल नहीं होने देते। प्रेम पात्र का चुनाव करते समय इन्हें सतर्क रहना आवश्यक है। प्रेम तथा सेक्स के क्षेत्र में यह अपने अनुभवों को व्यक्त करने वाले होते हैं। कुछ लोगों के मत में इस राशि के लोग प्रेमी की अपेक्षा कर्तव्यनिष्ठ हो जाते हैं। यह प्रेम के क्षेत्र में आवेशग्रस्त होते हैं तथा प्रेम के लिए महान त्याग भी कर सकते हैं। विपरीत लिंग से संबंध मकर राशि के जातक प्रेम के अभाव में शारीरिक तथा मानसिक रूप से अस्वस्थ रहते हैं। यह सेक्स को जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग समझते हैं, अतः इनमें आकर्षण शक्ति का अभाव न होने के बाद भी यह स्वयं विपरीत लिंग की ओर आकर्षित होते हैं। लेकिन यह तब तक विपरीत लिंग वाले के चक्कर में नहीं पड़ते जब तक कि इसे दूसरी ओर से इसके प्रतिदान का विश्वास न हो कि मतलब सामने वाला भी मेरी तरह हाँ कहेगा।
मकर राशि वालों के लिए भाग्यशाली रत्न की अगर बात करें तो मकर राशि वालों के लिए भाग्यशाली रत्न नीलम होता है। अतः इन्हें शनि खराब रहने पर नीलम जरूर धारण करना चाहिए। शनिवार के दिन पाँच से छह रत्ती का नीलम लोहे की अंगूठी में जड़वाकर शनिदेव का ध्यान कर मध्यमा उंगली में पहने, यह शुभ एवं भाग्य भाग्यवर्धक होगा। आपके लिए पन्ना और हीरा भी शुभ रत्न होगा, लेकिन रत्न जब भी धारण करें तो आप अपनी जन्म कुंडली जरूर दिखाएं, उसके बाद ही रत्नों को धारण करें, क्योंकि रत्न राशि से नहीं धारण किए जाते, यह लग्न के अनुसार ही धारण किया जाता है। मकर राशि का जो ग्रह है शनि ग्रह से बहुत का, बहुत निकट का संबंध होता है, इसलिए इस राशि के जातकों के लिए भाग्यशाली दिन शनिवार होता है। इस दिन यह विशेष प्रसन्न होते हैं। इनके लिए रविवार और शुक्रवार शुभ रहता है, सोमवार मध्यम होता है, गुरुवार और मंगलवार का दिन इनके लिए अशुभ होता है। जिस दिन तुला राशि का चंद्रमा हो उस दिन महत्वपूर्ण कार्य इन्हें प्रारंभ नहीं करने चाहिए। अगर आपके भाग्यशाली रंग की बात करें तो मकर राशि वालों के लिए काला, नीला, सफेद रंग भाग्यशाली होता है। इन रंगों के वस्त्र पहनने से आपको विशेष मानसिक शांति मिलेगी। जेब में हमेशा काला या नीला रुमाल रखने से आपको लाभ होगा। अपने कपड़ों में मुख्य रूप से काला, नीला या सफेद रंग को किसी न किसी रूप में अवश्य चुनें। अगर आपके भाग्यशाली अंक की बात करें तो मकर राशि वाले जातकों को चार और आठ का अंक भाग्यशाली होता है। जैसे चार में चार, तेरह, बाईस, इकतीस, चालीस व आठ के अंक जैसे आठ, सत्रह, छब्बीस, पैंतीस, चौवालीस, तिरपन, बासठ शुभ होते हैं। इसके अलावा पाँच और छः का अंक शुभ होता है, तीन और सात का अंक आपके लिए सम होता है, तो वहीं एक, दो और नौ का अंक आपके लिए अशुभ होता है। अगर आपके भाग्योदय की बात की जाए तो मकर राशि वालों का भाग्योदय 25 वर्ष की आयु में, 33 वर्ष की आयु में, 35 वर्ष की आयु में, 36 वर्ष की आयु में और 42 वर्ष की आयु में आपका भाग्योदय होता है। आपके लिए भाग्यशाली दिन की बात करें तो शनिवार ही आपके लिए भाग्यशाली दिन सबसे अच्छा साबित होता है। मकर राशि वाले लोगों में प्रत्येक कार्य शास्त्र सम्मत करने की प्रवृत्ति दृष्टिगोचर होती है। यह अच्छे कलाकार, राजनीतिक लेखनकार, कुशल शास्त्रज्ञ और इसके साथ ही कानूनी सलाहकार तथा विज्ञान व कृषि कार्य में भी सफलता प्राप्त करने वाले होते हैं। अन्य पेशों में शिल्पकार, जन स्वास्थ्य विशेषज्ञ, विधि अधिकारी, इंजीनियर एवं मजदूर नेता के रूप में इन्हें अच्छी सफलता प्राप्त होती है। मकर राशि वाले कला प्रिय, व्यापारिक नेतृत्व शक्ति संपन्न एवं उच्च आदर्श वाले होते हैं। अतः राजनीति के क्षेत्र में उन्नति कर एक सफल नेता बन सकते हैं। इसके साथ ही सरकारी नौकरियाँ, समाज सेवी संस्थाओं तथा व्यावसायिक संस्थानों के पद भी इस राशि के लिए अधिक उपयोगी होते हैं। इस राशि वाले व्यक्ति यदि कलाकार होंगे तो कोई नई बात खोजकर गौरव प्राप्त कर सकते हैं। किसी हुनर या विज्ञान में चतुर होते हैं। जन्म कुंडली में इस राशि में मंगल जिस स्थान में पड़ा हो उस स्थान का फल शुभ मिलता है। इस राशि में गुरु अच्छा फल नहीं देते। इस राशि में शनि भी अच्छे होते हैं।
मकर राशि वाले अपने ही उद्यम से अपने भाग्य का निर्माण करते हैं तथा अपने द्वारा उपार्जित संपत्ति को नष्ट नहीं करते। इच्छा शक्ति प्रबल होती है, अतः अपने उद्देश्य में सफल होते हैं। यद्यपि यह लोग अधिक धनी नहीं होते, फिर भी समाज में इनका स्थान प्रतिष्ठापूर्ण होता है, क्योंकि परोपकार में धन खर्च करने में संकोच नहीं करते। इस राशि वाले व्यक्तियों के पास चाहे पैसा रहे ना रहे, क्योंकि उनका खर्च का काम कभी नहीं रुकता। दूसरों की मदद देने में हमेशा अग्रसर रहते हैं। कई बार आर्थिक लापरवाही के कारण जीवन में ऋण एवं आर्थिक संघर्ष की स्थिति का सामना भी करते हैं। मकर राशि वाले व्यक्ति वकालत, चमड़े की वस्तुओं का निर्माण, अन्न का व्यवसाय एवं कोयला तथा बर्फ के व्यापार में सफल होते हैं। इस राशि के अच्छे वक्ता होंगे तो लेखक नहीं होंगे, यदि लेखक होंगे तो अच्छे वक्ता नहीं होंगे। यदि किसी व्यक्ति में यह दोनों गुण होंगे तो इनका पूरा जीवन ही इस धंधे में व्यतीत हो जाएगा। मकर राशि वालों को अपने परिवार के कारण अनेक प्रकार की कठिनाइयाँ झेलनी पड़ती हैं, परंतु यह अपने सही पारिवारिक उत्तरदायित्वों का पालन कुशलतापूर्वक करते हैं तथा स्वयं को संसार में अकेला अनुभव करते हैं। धार्मिक तथा सामाजिक कार्य में संपन्न करने में परिश्रम की परिवाह नहीं करते। उनके पीछे हमेशा किसी प्रकार की पारिवारिक पीड़ा चलती रहती है। ईमानदार तथा दयालु होते हैं और दुनिया, दुनियादारी की परवाह करते हैं तथा धर्म, कर्म और ईश्वर में श्रद्धा रखते हैं। दोस्तों, मकर राशि वालों के वृष, मिथुन, कन्या, तुला व कुंभ राशि वालों से अच्छे संबंध रहते हैं और अच्छी मित्रता भी होती है। मेष, कर्क, सिंह, वृश्चिक राशि इनके लिए सही नहीं है। इस राशि वाले व्यक्तियों से मकर राशि वालों को हमेशा सावधान रहना चाहिए। मीन राशि से इनकी अनुकूलता रहती है। इसके साथ ही धनु राशि के प्रति इनकी उदासीनता होती है। मकर राशि वाले शारीरिक रूप से वृष राशि की ओर आकर्षित हो सकते हैं। यह लोग कर्क राशि वालों से विवाह कर सकते हैं। इसके साथ ही कन्या राशि वालों से प्रेरणा तथा मीन एवं तुला राशि वालों से समस्याओं का हल प्राप्त कर सकते हैं। कुंभ राशि वाले इन्हें आर्थिक हानि पहुँचा सकते हैं। इनकी मित्रता स्थायी होती है, परंतु उनके मित्रों की संख्या कम होती है। अगर आपके स्वास्थ्य की बात की जाए तो मकर राशि वाले व्यक्तियों को एक समय, खासकर रात के समय भोजन ग्रहण आपको नहीं करना चाहिए, एक समय ही भोजन करना चाहिए। बात विकार, पेट विकार, बवासीर, चर्म रोग, आंखों की कमजोरी, डायबिटीज की बीमारी, बीपी, दांत का दर्द आदि में से कोई एक या दो तकलीफ आपको होती रहती है। जीवन में एक बार टाइफाइड अवश्य होता है अथवा गिरने से हड्डी में या शरीर में गहरी चोट लगती है। वैसे तो यह बीमार अधिक नहीं पड़ते, अगर बीमार पड़ते हैं तो कुछ समय तक बीमार बने रहते हैं। इस राशि वाले स्त्रियों को गर्भपात, संधिवात व सिरदर्द का भय बना रहता है। अपने दिल की कमजोरी दूसरों को प्रतीत नहीं होने देते, बाहरी हिम्मत साहस बताने में चतुर होते हैं। विशेषताएं, बीमारी की हालत में काफ़ी घबरा जाते हैं। घर में भी किसी का स्वास्थ्य खराब हो जाए तो यह भी मानसिक रूप से अस्वस्थ अस्वस्थ हो जाते हैं। फिर भी इनका मन किसी भी काम में नहीं लग पाता।
मकर राशि वालों को शीत एवं वायु की अधिकता के कारण शीत रोग, निमोनिया, बुखार, सन्निपात, घुटनों में दर्द, त्वचा रोग से ग्रस्त होते हैं। अत्यधिक विश्राम के कारण भी शरीर में शिथिलता एवं अस्वस्थता रहती है। इन्हें अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए, खासकर शीत एवं वायु उत्पन्न करने वाली वस्तुओं के सेवन से बचना चाहिए। भोजन समय पर एवं संतुलित करना चाहिए। गरिष्ठ भोजन से बचें एवं हरी सब्जियों व रसीले फलों का सेवन करें। मकर राशि के अंदर कुछ कमियां भी पाई जाती हैं। यह लोग जिद्दी होते हैं और इसी अवगुण के परिणाम स्वरूप अपना स्वयं का भी नुकसान कर लेते हैं। अधिकार या हुकूमत चलाना इन्हें काफ़ी पसंद रहता है। इनके अंदर कोई न कोई व्यसन की आदत होती है। यह बहुत ही चिड़चिड़ा स्वभाव के भी हो सकते हैं। इस राशि वालों को क्रोध देर से आता है और जब आता है तब शांत भी देर से होता है। उनके व्यवहार में कुछ कुछ उदंडता भी पाई जाती है। यह लोग अपने भावों को लिखकर अच्छे तरह से व्यक्त कर सकते हैं। स्पष्ट वक्ता होने के कारण यह लोग सच्ची बात कह देते हैं, जिसके कारण कुछ लोग इनके शत्रु भी बन जाते हैं। किसी भी तरह की जल्दबाजी इनका मुख्य अवगुण है। अपनी कमियों से बचने के उपाय मकर राशि वाले जातकों को दुख के समय में भगवान शिव की उपासना करें, गायत्री की उपासना करें, रामायण व सुंदरकांड का पाठ रोज करें अथवा हनुमान चालीसा का पाठ करें। उनकी सारी मनोकामनाएं इसी के द्वारा पूर्ण हो जाएंगी। तो मकर राशि के दोस्तों, यह था आपके जीवन का पूरा लेखा जोखा। आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए ऐसे ही जानकारी इसी चैनल पर लेकर आते रहेंगे। तो मिलते हैं। जय श्री राम।